कि अगर jdu के 43 विधायक जिनके दम पर nitish kumar इस वक्त नौवीं बार मुख्यमंत्री बनते हुए नजर आए, अगर इनमें से दस विधायक भी nitish kumar को छोड़ देते हैं तो यहाँ पर सीधे सीधे जो सरकार है वो गिर जाएगी।
चले तेज है और जिस तरीके से जीतन राम मांझी जिनके कुल चार विधायक है लेकिन उनको मंत्री पद चाहिए दो, इससे साफ तौर पे जाहिर होता है। आपने एक चीज गौर किया होगा कि अभी जो मौजूदा महीने से जो बिहार में राजनीति चल रही है, सारे नेता कोई बयान देता है कि हमें अगर लक्ष्मी मिलेगी तो हम क्यों नहीं जाएंगे, हम आरजेडी के साथ जाएंगे, हम jdu के साथ जाएंगे, हमें मंत्री पद चाहिए हमें। और सम्राट चौधरी और जो विजय सिन्हा, ये तमाम नेता हैं जो यही वो नेता हैं जो nitish kumar को आलोचना करके उनकी पार्टी को नीचा दिखाकर राजनीति में आते हैं और फिर जब नीति उन्हीं के गोद में जाकर डिप्टी सीएम बैठ जाते हैं।
पर यह कहा है कि बेशक यहाँ पर उनके एक विधायक को मंत्री ना बनाया जाए, वो तब भी एनडीए के साथ जुड़े रहेंगे। ये दावा तो किया जा रहा है, लेकिन दावे वादे पेश तो किए जाते हैं, लेकिन जब अपना फायदा देखा जाता है तो पाला पलटा भी जाता है, जैसा nitish kumar ने पाला पलटा है। तो ऐसे में एक और सवाल यहाँ पर बन जाता है कि उस विधायक का, gopal mandal जी का, जो यहाँ पर ये कहते हुए नजर आते हैं कि अगर 500 करोड़ मुझे मिलेंगे तो मैं भी यहाँ पर एक तरीके से लक्ष्मी लेने के लिए तैयार हो जाऊंगा, यानी कि तेजस्वी यादव का समर्थन कर दिया, आरजेडी का समर्थन कर दिया। फिर ये कहते हैं कि विश्वास मत पेश करने के दौरान आरजेडी चाहे तो अपना दावा ठोक सकती है। वो ये कहते हैं कि अभी बहुत समय है, यहाँ पर विधायक जा भी सकते हैं, आ भी सकते हैं, तो बड़ा खेल हो सकता है। और तेजस्वी यादव ने भी कहा था कि बड़ा खेल हो सकता है। तो इस खेल के साथ यही देखना होगा कि क्या यहाँ पर gopal mandal खेल बिगाड़ सकते हैं, क्या अपने साथ और jdu विधायक को ला सकते हैं। प्रज्ञा मेरे साथ मौजूद है। प्रज्ञा, जिस तरीके से gopal mandal के बयान के आधार पर देखा जाए तो वो खुद तो कहीं ना कहीं बागी तेवर आजमाते हुए नजर आ रहे हैं, तो क्या jdu से कई और विधायकों को यहाँ पर वो तोड़ सकते हैं? और अगर ऐसा होता है तो क्या nitish kumar को झटका लगेगा? क्या जो मुख्यमंत्री बनते हुए यहाँ पर वो दावा पेश कर रहे हैं कि कोई उन्हें हटा नहीं सकता है, तो क्या हटने की बारी आ चुकी है?
देखिए, बिल्कुल यहाँ पर जिस तरीके से nitish kumar ने आरजेडी के साथ अपने गठबंधन को तोड़ा, तो उसके बाद सबसे बड़ा सवाल तो यही था कि क्या nitish kumar पर भरोसा किया जा सकता है। और कहीं ना कहीं इस बात को जीतन राम मांझी भी बहुत अच्छे से समझ रहे हैं कि एक बार फ्लोर टेस्ट में पूर्ण बहुमत अगर nitish kumar साबित कर देते हैं तो यहाँ पर ना तो जीतन राम मांझी को कोई तवज्जो दिया जाएगा और ना ही यहाँ पर gopal mandal को। और इसीलिए वो बार बार अपने बयानों में अपनी नाराजगी को जाहिर कर रहे हैं। और जिस तरीके से gopal mandal ने कहा भी कि आखिरकार टिकट कैसे नहीं दिया जाएगा, मेरे पास भागलपुर सीट है, तो कहीं ना कहीं ये तमाम चीजें हैं जो साफ तौर पर दर्शा रही हैं कि जितनी जरूरत nitish kumar की jdu को है उतनी ही जरूरत jdu की nitish kumar को भी है। क्योंकि अगर jdu के 43 विधायक जिनके दम पर nitish kumar इस वक्त नौवीं बार मुख्यमंत्री बनते हुए नजर आए, अगर इनमें से दस विधायक भी nitish kumar को छोड़ देते हैं तो यहाँ पर सीधे सीधे जो सरकार है वो गिर जाएगी। और ऐसे में जीतन राम मांझी ने भी साफ कर दिया है कि अगर हमने एनडीए का दामन थामा है तो जाहिर तौर पर हमें भी मंत्रिमंडल में जगह मिलनी चाहिए। और यहाँ पर इस चीज को देखते हुए फिर आगे चलकर हो सकता है कि jdu के विधायक भी इस तरीके की मांग करते हुए नजर आएंगे कि अगर आप निर्दलीय विधायक को मंत्रिमंडल में शामिल कर रहे हैं तो आखिरकार हमें क्यों नहीं कर रहे हैं। और भारतीय जनता पार्टी इस चीज को आखिरकार कैसे यहाँ पर एक्सेप्ट करती हुई नजर आएगी, क्योंकि अगर विधायकों के लिहाज से देखा जाए तो nitish kumar के पास महज सैंतालीस विधायक हैं, वहीं दूसरी ओर bjp के पास जो आंकड़ा है वो लगभग आप दुगना यहां पर मान सकते हैं। तो कहीं ना कहीं bjp चाहेगी कि मंत्रिमंडल में उनके विधायक ज्यादा हो। तो ये जो तमाम चीजें हैं इन्हें देखकर यही लग रहा है कि nitish kumar ने इस बार अपनी मुश्किलें खुद बढ़ाने का काम किया है।
जी बिल्कुल, मुश्किलें तो खुद बढ़ाई भी हैं, क्योंकि जिस तरीके से nitish kumar यहाँ पर अपने नाराज मंत्रियों को लेकर भी सामने आए हैं, कई ऐसी यहाँ पर नाराजगी देखने को मिली है जो सीधे तौर पर जाहिर नजर आती है। अब ऐसे में nitish kumar तो दावा कर रहे हैं, लेकिन इसी बीच में आपको बता दें कि जो कैबिनेट का विस्तार होना था, इसको लेकर पाँच फरवरी को भी कहा गया है कि पाँच फरवरी को भी हो सकता है। यहाँ पर यहाँ बात करें विश्वास मत पेश करने की, उसको लेकर भी दावे किए जा रहे हैं, दस से बारह तारीख के बीच में हो सकता है। लेकिन इससे पहले दिल्ली पहुंच जाते हैं बिहार के दोनों उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी और विजय कुमार सिन्हा। तो अब ऐसे में देखा जा रहा है कि पहुंचना था तो nitish kumar के साथ जाते, या एक बड़ी बैठक होनी थी तो यहाँ पर तमाम दल, तमाम यहाँ पर मंत्री मौजूद होते, मुख्यमंत्री भी मौजूद होते, लेकिन क्या देखा जाता है कि दोनों उप मुख्यमंत्री दिल्ली पहुंच जाते हैं, bjp दफ्तर पहुंच जाते हैं आलाकमान से मुलाकात करने के लिए। तो इसके क्या मायने यहाँ पर निकाले जा सकते हैं? सिराज मेरे साथ मौजूद है। सिराज, जिस तरीके से अभी सुबह ही देखने को मिला है कि सम्राट चौधरी और विजय कुमार सिन्हा यहाँ पर दिल्ली पहुंच जाते हैं bjp दफ्तर, क्या हो सकता है? कोई बड़ी मांग करते हुए नजर आएंगे वो भी?
जी बिल्कुल, जिस तरीके से अभी बिहार की राजनीति चल रही है, आपको समझना होगा कि बीते दिन जिस तरीके से लल्लन सिंह जो है पीएम नरेंद्र मोदी से मिलते हैं, उसके बाद से जीतन राम मांझी को जैसे ही कांग्रेस जो है सीएम पद का ऑफर देती है, तो उसके बाद से सम्राट चौधरी, विजय सिन्हा जैसे नेता हैं वो कहीं ना कहीं पहुंचते हैं आलाकमान से बात करने। तो इससे साफ जाहिर होता है कि इस मौजूदा जो बिहार की राजनीति है इसमें कुछ बड़ा होने वाला है, हलचलें तेज है। और जिस तरीके से जीतन राम मांझी जिनके कुल चार विधायक है लेकिन उनको मंत्री पद चाहिए दो, इससे साफ तौर पर जाहिर होता है, आपने एक चीज़ गौर किया होगा कि अभी जो मौजूदा महीने से जो बिहार में राजनीति चल रही है, सारे नेता कोई बयान देता है कि हमें अगर लक्ष्मी मिलेगी तो हम क्यों नहीं जाएंगे, हम आरजेडी के साथ जाएंगे, हम jdu के साथ जाएंगे, हमें मंत्री पद चाहिए, हमें मुख्यमंत्री बना दो। लेकिन किसी भी नेता ने एक बार भी यह नहीं कहा कि जो है हम बिहार के विकास के लिए काम करेंगे, हम बिहार में अस्पताल बनवाएंगे, हम बिहार के सड़कों का निर्माण करेंगे, हम बिहार में स्कूलों का निर्माण करेंगे। क्योंकि आपको मौजूदा जो बिहार की राजनीति है इसे पूरा स्पष्ट होता है कि बिहार को सत्ता के लिए हमेशा से इस्तेमाल किया जा रहा है। यही वो वजह है कि बिहार अभी भी जो है पिछड़े राज्यों में आता है, क्योंकि मौजूदा जो राजनीति चल रही है, आपने देखा होगा कि कैसे सब अपने पदों के लिए, जीतन राम मांझी जो एक बार मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, उन्होंने अपने कार्यकाल में क्या किया, क्या किया, ये बड़ा सवाल है। क्योंकि आज वो जिस तरीके से पद की मांग कर रहे हैं, यह भी चार विधायकों के साथ आपको दो मंत्री पद चाहिए। ये नहीं, मौजूदा सरकार है, चाहे वो आरजेडी की हो, चाहे bjp की हो, चाहे nitish kumar की हो, सब मतलब की राजनीति कर रहे हैं, अपने आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए कह रहे हैं। उनको पता है कि अब बिहार की जनता जो है वो समझ चुकी है इनकी चाल को, यही वो वजह है कि वो आखिरी दाव को आजमाना चाहते हैं। और सम्राट चौधरी और जो विजय सिन्हा, ये तमाम नेता हैं जो यही वो नेता हैं जो nitish kumar को आलोचना करके उनकी पार्टी को नीचा दिखाकर राजनीति में आते हैं और फिर जब नीति उन्हीं के गोद में जाकर डिप्टी सीएम बैठ जाते हैं। तो ये एक बड़ा सवाल है बिहार की जनता से कि बिहार की जनता आज भी वोट तो देती है, लेकिन सरकार किसकी बनेगी वो अभी भी उनके हाथ में नहीं है।
क्या लगता है आपको, क्या है आपकी राय nitish kumar को लेकर? क्या हटेगी सरकार या ऐसी मजबूती के साथ टिकी रहेगी? क्या है राय आपकी? राय आपकी कमेंट पे जरूर बताएं। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।